नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Lloyds Engineering Works Ltd. ये स्टॉक 81.10 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 5.78% का अप मूव दिया था। मार्केट कैप हो गई है इसकी 9,276 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 57.20% है। बुक वैल्यू 3.59 है। डिविडेंड यील्ड 0.25% है एंड फेस वैल्यू 1 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए देखें तो आज इसने गोल्डन क्रॉस दिया है प्राइस, प्राइस ने 50 डीएमए को, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। सो, अभी के लिए ये स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है। पीई रेशियो की बात करें तो अभी वन पॉ-, अ, 105.20 पे है, मीडियन से थोड़ी सी ऊपर है 5 इयर्स के टाइम स्पैन पे। 1 मंथ पे देखें तो अभी भी मीडियन से छोटू सी नीचे है, ये भी अगेन एक पॉजिटिव पॉइंट है। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे 41.84% पे है, ल-, क्वार्टर ऑन क्वार्टर इंक्रीज किया है काफ़ी अच्छे तरीके से and sales quarter on quarter decrease हुई थी। अभी के लिए एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न हम चेक कर लेते हैं। सो शेयर होल्डिंग पैटर्न जो, अ, प्रमोटर्स का है 57.25% वो इंटैक्ट है एंड जून का पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। एफ आई आईज ने होल्डिंग बढ़ाई है, डी आई आईज ने बहुत छोटू सी होल्डिंग बढ़ाई है बट बढ़ाई है। एंड पब्लिक के पास पहले 41.03% था, अभी पब्लिक के पास 40.45% है एंड अदर्स के पास जो 0.20% था अभी 0.03% है and number of share holders कुछ हद तक बढ़ते दिखाई दिए हैं। अभी के लिए चलते हैं हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए हमें आज मारुबोजू कैंडल देखने को मिली है जो कि एक बुलिश कैंडल है। कल हमें, अ, स्पिनिंग टॉप मिला था, सॉरी फ्राइडे को हमें स्पिनिंग टॉप मिला था एंड हमें उम्मीद थी कि रिवर्सल कैंडल हो सकती है, तो ये काइंड ऑफ हमें कंफर्मेशन कैंडल मिलती हुई यहाँ पे दिखाई दी है एंड मार्केट भी थोड़ी सही रही है। सारे स्टॉक्स में ऑलमोस्ट हमें थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिली है। तो अभी के लिए बेसिकली बात करें तो ये अपनी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पे है। इसकी हमने, अ, लास्ट एनालिसिस में भी बात करी थी कि 81 की जो रेजिस्टेंस है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो बेसिकली बिल्कुल अपनी रेजिस्टेंस के ऊपर ही इसने यहाँ पे क्लोजिंग दी है कहीं ना कहीं। इसको ब्रेक करने की इसने कोशिश करी बट नहीं कर पाया, सस्टेन नहीं कर पाया एंड यहाँ पे शॉर्टर्स ने शॉर्ट तो बहुत किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सपोर्ट भी बना था, तो ये रेजिस्टेंस भी काफ़ी स्ट्रांग है। तो हो सकता है कि कल अगर वॉल्यूम इसी तक रहता है, क्योंकि आज वॉल्यूम आया है 5 मिलियन का एनएसई पे, अगर वॉल्यूम ऐसा ही रहता है या बढ़ता है, अब मैं उम्मीद करती हूँ अगर बढ़ेगा तो मुझे लगता है कि यहाँ से ब्रेक हमें थोड़ा सा देखने को मिल सकता है। अगर अदरवाइज हो सकता है कि यहीं पे थोड़ा सा, अ, ये, अ, यू नो क्रॉल करे। एंड ये जो रेजिस्टेंस है इसकी, अ, 79.88 की, इस रेजिस्टेंस के आसपास इसने काफ़ी क्रॉल किया है आज। इसके पास ही थोड़ा सा स्टेबल था, इसी के पास क्रॉल करता रहा, फिर बाद में वॉल्यूम अच्छा है तो एकदम से निकला था ये। तो इस रेजिस्टेंस को हो सकता है ये सपोर्ट बना के चले अब। तो अभी के लिए 60 तक पहुंचने के लिए इसको बहुत, अ, ज़्यादा गैप है, अ, आरएसआई के पास। 52.55 पे है RSI and smooth and moving average को आरएसआई की लाइन ने नीचे से कट किया है, ये भी एक पॉजिटिव साइन है। एंड मारुबोजू कैंडल भी मिली है जो कि एक बुलिश पैटर्न अब अपने में ही बनाती है। तो हो सकता है कि कल हमें मूव मिले, यहाँ तक का मूव अगर मिलता है, अच्छी वॉल्यूम आती है, तो मुझे लगता है 83.60 के आसपास की संभावना हमारी ज़रूर बनती है। हो सकता है सस्टेन ना करे अगर यहाँ पे शॉर्टर्स एक्टिव हो जाएँ तो। तो यहाँ पे 60 टच करके हो सकता है हिकअप ले थोड़ा सा, क्योंकि 40s की 60 40s के बाद जब 60 की रेंज में ये शिफ्ट करता है तो यहाँ पे या तो 60s को क्रॉस करने में हिकअप लेता है और अगर एकदम से क्रॉस कर जाए तो 60 टेस्ट करने आता है फिर से। तो ये ज़रूर देखने को मिल सकता है। जो हमारे मंथ एंड के टारगेट थे उसको अचीव करने के लिए अभी हमें 14.58 परसेंट मतलब 15 परसेंट के आसपास की मूव की ज़रूरत है एंड ये क्वाइट अचीवेबल इस मंथ में लग रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ से रिवर्सल की संभावना तो ऑफकोर्स थी एंड uh, उसी तरीके से रिवर्सल मिला है। ज़रूरी नहीं था कि मिल जाता या नहीं मिलता क्योंकि मार्केट आज थोड़ी ठीक रही है तो हमें ये ज़रूर है कि अब थोड़ी सी जो ग्लोबल न्यूज़ थी वो थोड़ी सी you know काफ़ी टाइम हो गया उन सब चीज़ों को, थोड़ी सेटल हो चुकी हैं। तो अभी के लिए देखें तो ये stock smooth and moving sorry twenty day simple moving average से नीचे ही है, तो इसको क्रॉस करने में भी इसको हिकअप लगेगा। एंड ये अगर कल ये यहाँ पे मूव मिलता है तो स्मूथ मूविंग एवरेज हो सकता है कि 83.40 के आसपास आए, तो यहाँ पे हिकअप जरूर मिल सकता है। तो ये भी एक रीज़न है जो मैंने बात करी कि यहाँ तक का मूव या यहाँ तक के मूव की संभावना है, तो ये भी एक रीज़न है। एंड दूसरा एक बार वीकली चार्ट हम चेक कर लेते हैं। वैसे वीकली पे क्योंकि आज एक ही दिन हुआ है, कुछ ज़्यादा हमें दिखेगा नहीं, बट स्टिल तो ये ज़रूर हमें यहाँ पे दिख रहा है कि 60 की रेंज से आरएसआई ने रिवर्सल लिया है, दैट मीन्स ये अप ट्रेंड अभी इंटैक्ट है इसका। एंड कैंडल तो सिर्फ एक ही दिन हुआ है तो मारुबोजू कैंडल ही ये दिखाएगी। तो आरएसआई काफ़ी अच्छी स्टेज पे है यहाँ पे। अभी चलते हैं हम बीएसई पे। तो देखिए बीएसई पे इसका प्राइस बैंड जो है वो है 20% का एंड न्यूज़ एज सच कोई भी नहीं है। एंड डिलीवरी परसेंटेज की बात करें 38.19% गया है, तो uh, बुरा डिलीवरी परसेंटेज तो बिल्कुल भी नहीं बोल सकते, बट जिस तरीके का वॉल्यूम आया है, जिस तरीके का मूव मिला है, मुझे लगता है ठीक ठीक डिलीवरी परसेंटेज गया है, 40% के आसपास गया, 38.19 गया है, तो नॉट बैड डिलीवरी परसेंटेज। तो यहाँ पे अकोमुलेट तो ऑफकोर्स किया गया है। थोड़ा सा यहाँ का थोड़ा सा हमें देखना पड़ेगा। ट्रेडिंग व्यू की फ्रेश एंट्री की बात करें तो technical analysis यहाँ पे बाई की है। मुझे भी लगता है यहाँ पे बाई का बनता है, फ्रेश एंट्री बनाई जा सकती है, बट उसमें दो शर्तें हैं। कल लाइव मार्केट में ये ज़रूर देखें कि मार्केट क्या कर रही है एंड वॉल्यूम किस तरीके का आ रहा है। एंड एक बार मैं अपने इस पे देख लेती हूँ कि यूएस की मार्केट अभी किस तरह की है। तो यहाँ पे डाउ जोन्स एंड नेस्डेक तो पॉजिटिव में है, अभी S and P five hundred and Dow जो है वो नेगेटिव में है, तो मिक्स सा है अभी। अब क्लोजिंग किस तरीके का देता है ये, वो ऑफकोर्स हमें ध्यान से देख के चलना पड़ेगा क्योंकि उसका इंपैक्ट थोड़ा सा मार्केट में देखने को मिलता है। तो अभी ग्लोबल न्यूज़ की वजह से मार्केट में थोड़ी सी करेक्शन आई थी, तो मुझे लगता है कि अभी थोड़ा सा सेंटीमेंट्स पे उसके ध्यान दे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, एंट्री एंड एग्जिट में हमें मदद मिलेगी। हालांकि अभी यहाँ पे बुलिश पैटर्न बना है, बट थोड़ा सा संभल के चलें। बुलिश पैटर्न अगर यहाँ पे ये रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग नहीं होती तो तो हम यहाँ पे बोल देते कि एंट्री बनाई जा सकती है, बट यहाँ पे रेजिस्टेंस ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो इसको थोड़ा ध्यान से देख के चलें कि क्या ये करता है। एंड संभावना ये ज़रूर है कि यहाँ से अगर कल ये इस वॉल्यूम को सस्टेन करता है तो यहाँ तक के मूव की संभावना है जो कि 2.78% के आसपास का बनता है। हो सकता है सस्टेन ना करे, जो कि मैं पहले बोल चुकी हूँ, बट इसकी मूव की संभावना ज़रूर यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही है।
ठीक है, रेस्ट ये सिर्फ और सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।